उत्तर प्रदेश में काफी लंबे वक्त से शिक्षक भर्ती का वेट करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर है। आयोग के द्वारा दिए गए आश्वासन के बाद से उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती की उम्मीद जगी है। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश में काफी लंबे वक्त से माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा अधियाचन मांगे जा रहे थे। उम्मीद थी कि पिछले कार्यकाल में ही सरकार tgt pgt की एक बड़ी वैकेंसी निकाल सकती है, लेकिन उस समय नहीं आई और अब ये चर्चाएं तेज हैं कि अगले माह tgt pgt की एक नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है। प्रयोगी अभ्यर्थियों के द्वारा माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के अध्यक्ष के समक्ष उनकी मुलाकात हुई है, जिसके बाद से उन्होंने आश्वासन दिया है कि हर हाल में जून माह में tgt pgt नई भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, tgt के लिए जो btc यानी deled के अभ्यर्थी होते हैं वो पात्र नहीं होते हैं और pgt के लिए पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स होना अनिवार्य है। इसी के क्रम में btc अभ्यर्थी जो लगातार पिछले तीन से चार वर्षों से शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं, tgt में वैकेंसी आ रही है, लेकिन प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती नहीं आ पाई है। इसी के क्रम में अभ्यर्थियों ने माननीय मुख्यमंत्री जी, इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा से संबंधित माननीय शिक्षा मंत्री जी को और माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी को एक पत्र लिखकर लिखा है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसे। विषय tgt भर्ती में btc deled धारी को शामिल करने हेतु। यहाँ पर देख सकते हैं इनके द्वारा ये अवगत कराया गया है कि bed, btc, deled जैसे कोर्सों का संचालन कराया जाता है। tgt यानी स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक भर्ती में केवल bed धारी ही मान्य है, जबकि btc, deled, bed आदि सभी कोर्सों की न्यूनतम शैक्षिक अर्हता स्नातक ही होती है। अतः निवेदन है, जिस प्रकार उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ब्रिज कोर्स कराकर bed धारियों को शामिल किया गया, ठीक उसी प्रकार ब्रिज कोर्स कराकर समस्त btc deled धारियों को tgt भर्ती में शामिल किया जाए। यही न्यायसंगत और समानता का प्रतीक होगा। लगातार btc यानी deled अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि जो tgt की वैकेंसी आने वाली है उसमें deled अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जाए। जब भी उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती की वैकेंसी आने वाली होती है, tgt तो खास करके deled या btc वाले अभ्यर्थी उसमें सम्मिलित होने की बात करते हैं। वहीं बात करें इन अभ्यर्थियों की तो नए शिक्षक भर्ती का नाम सुनकर उनके चेहरों पर खिल तो जाते हैं, लेकिन tgt व pgt की वैकेंसी देखकर उनके चेहरे फिर से मुरझा जाते हैं। एक तरह से देखेंगे तो एनसीटीई व केंद्र सरकार के गलत नीतियों की वजह से जहां जो कोर्स जिस लेवल के लिए बना था वो अपनी भर्तियों को छोड़ करके दूसरी भर्तियों में ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। यही हाल आज bed btc का भी हो चुका है। लगातार एक दूसरे की भर्तियों पर अभ्यर्थियों की नजर रहती है और केंद्र सरकार और एनसीटीई ने ऐसा मामला उलझाया हुआ है कि अपने स्तर की भर्तियों को छोड़ करके दूसरे सभी भर्तियों में लोग ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। इस पूरे मुद्दे पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.